नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल Rdewre में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे POLYCAB इंडिया लिमिटेड कंपनी के बारे में, क्योंकि कंपनी ने आज के दिन अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पेश किए हैं। तो कैसा है कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट देखते हैं। उसके पहले देखेंगे कंपनी का आज तक का परफॉर्मेंस कैसा रहा है। आज देख सकते हैं उनके शेयर्स में छः पॉइंट उनचालीस परसेंट की अच्छी खासी गिरावट हुई है। अगर एक माह की बात करें तो छः परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए अपने शेयर होल्डर को, और छः माह में देखें तो इकतीस परसेंट के रिटर्न है, एक साल में छियानवे परसेंट और पाँच साल में देखें तो दो सौ नब्बे परसेंट के अच्छे खासे रिटर्न दिए अपने शेयर होल्डर को। और मैक्सिमम की बात करें तो दो सौ नब्बे, क्योंकि यह कंपनी 2019 में शेयर मार्केट में लिस्ट हुई है, उस हिसाब से काफ़ी अच्छे रिटर्न अब तक अपने शेयर होल्डर को दे दिए हैं। अब देखते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स। कंपनी का मार्केट कैप देख सकते हैं सैंतीस हज़ार चार सौ इक्यानवे करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है, लार्ज कैप कंपनी है। स्टॉक का पी देखें तो छियालीस का है। डिविडेंड यील्ड देख सकते हैं जीरो पॉइंट चालीस है। अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो चौबीस पॉइंट तीन परसेंट है। रिटर्न ऑन इक्विटी बीस पॉइंट एक परसेंट है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देख सकते हैं जीरो पॉइंट जीरो पाँच है, मतलब ना के बराबर कर्जा है, डेप्ट फ्री कंपनी बोल सकते हैं। ईपीएस देखें तो चौवन पॉइंट सात है। वही प्रॉफिट ग्रोथ एवरेज पाँच साल का देखें तो छत्तीस पॉइंट एक परसेंट है और सेल्स ग्रोथ पाँच साल का देखें तो ग्यारह पॉइंट चार परसेंट है। ओवरऑल कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, कंपनी के फंडामेंटल्स भी काफ़ी अच्छे हैं। अब देखते हैं कंपनी के रिजल्ट। कंपनी के रिजल्ट देखेंगे, उसमें देख सकते हैं फिगर जो दिए है वो रुपीज़ इन मिलियंस में है। पहला कॉलम जो दिया है वो इकतीस दिसंबर 2021 का है। दूसरा कॉलम है 30 सितंबर 2021, मतलब पिछले क्वार्टर का। और तीसरा जो कॉलम है इकतीस दिसंबर 2020, मतलब पिछले ईयर का। अगर रेवेन्यू की बात करें तो पिछले साल देख सकते हैं सत्ताईस हज़ार चार सौ तिरसठ, पिछले क्वार्टर में तीस हज़ार पैंसठ और अभी की बात करें तो तैंतीस हज़ार सात सौ उन्नीस। ईयर ऑन ईयर भी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी उनके रेवेन्यू में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है। वही टोटल इनकम की बात करें तो पिछले साल थी सत्ताईस हज़ार सात सौ अट्ठासी, पिछले क्वार्टर में तीस हज़ार तीन सौ चालीस और अभी देख सकते हैं तैंतीस हज़ार नौ सौ छत्तीस। ईयर ऑन ईयर और quarter on quarter total income में ग्रोथ हुई है। वही कंपनी के खर्चे देखें, टोटल एक्सपेंसेस, तो टोटल एक्सपेंसेस देख सकते हैं पिछले साल थे चौबीस हज़ार चार सौ उनासी, पिछले क्वार्टर में सत्ताईस हज़ार छः सौ पंचानवे और अभी देखें तो तीस हज़ार छः सौ बानवे। ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर उनके खर्चों में बढ़ोतरी हुई है। वही कंपनी का प्रॉफिट देखें, प्रॉफिट फॉर द पीरियड, तो पिछले साल का प्रॉफिट था दो हज़ार छः सौ छत्तीस, पिछले क्वार्टर में 2005 और अभी की बात करें तो देख सकते हैं तीन हज़ार एक सौ इकसठ। ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है प्रॉफिट में, काफ़ी अच्छे रिजल्ट पेश किए हैं कंपनी ने। अगर ईपीएस की बात करें, अर्निंग पर शेयर, तो पिछले साल का ईपीएस था सोलह पॉइंट छत्तीस।
वही पिछले क्वार्टर में तेरह पॉइंट ज़ीरो नौ और अभी की बात करें तो सोलह पॉइंट बावन ईयर ऑन ईयर भी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ की है। कंपनी ने अपने रिजल्ट आउटस्टैंडिंग पेश किए हैं। रिजल्ट में किसी प्रकार की खराबी नहीं है। इस कंपनी में आप इन्वेस्ट कर कर चल सकते हैं। अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.